स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन। कल भी आपको देखने को मिलेगा, आज देखने को मिला था नौ बज के दस मिनट पे आईपीसी लैब, जाके चेकआउट करिएगा। शानदार रैली आपको देखने को मिली ढाई परसेंट की। कल मिस नहीं करना चाहते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि परफेक्ट इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और बैंकों के लिए काफी ज्यादा वर्कआउट किया जा रहा है अडानी जी की तरफ से। बैंकों का कॉन्फिडेंस वापस आना बहुत जरूरी है, फाइनेंस कंपनीज का कॉन्फिडेंस वापस आना बहुत जरूरी है और इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस वापस आना बहुत जरूरी है। ये अडानी जी पूरी अच्छी तरीके से जानते हैं और लगातार उस पे वर्क कर रहे हैं, लगातार उस पे वर्क कर रहे हैं। और बैक टू बैक देखिएगा प्लानिंग चल रही है, स्ट्रैटेजी सुधारने की कोशिश की जा रही है। भले कुछ काम डिले हो जाएं लेकिन इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस लूज नहीं होना चाहिए। द टाइम्स ऑफ इंडिया की अपडेट आ चुकी है और फिर से देखिएगा एक वही बात आ रही है कि अडानी जी जिन पर्टिकुलर कटघरे में आके खड़े हुए हैं जिसका नाम है लोन, डेप्ट, कर्जा, उसको जल्द से जल्द देखिएगा बिल्कुल कंफर्टेबल लेवल पे लाने की पोजीशन में आने की कोशिश कर रहे हैं। और अब की बात देखिएगा जो बात हो रही है वो 500 मिलियन डॉलर की हो रही है। 500 मिलियन डॉलर बहुत बड़ी रकम होती है, बहुत बड़ी रकम होती है, उसको प्रीपे करने की बात हो रही है। और अगर ऐसा होता है तो आपको पता है टाइम के साथ परिवर्तन आएगा ही आएगा, हर्डल रहेंगे, टाइम टू टाइम पे देखिएगा झटके भी लगेंगे, लेकिन दो महीने बाद, तीन महीने बाद बैक ऑन ट्रैक देखने को मिलेंगे अडानी जी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लगातार यहाँ पे वर्किंग कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से देखिएगा जो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस है उसको रीगेन किया जाए, पहले कंफर्टेबल सिचुएशन बनाई जाए, अपने पर्टिकुलर रेटिंग्स को और इंप्रूव किया जाए और अपनी पर्टिकुलर जो कंपनी की डिमांड है उसको और ज्यादा पंप किया जाए। तो अगर आप देखेंगे यहां पे क्या कहा है, the Adani group plans to prepay 500 million bridge loan due next month, यानी कि अगले महीने मार्च में एक पर्टिकुलर लोन जो अभी हाल फिलहाल में लिया था किसने, अडानी जी ने, उसका एक बड़ा पोर्शन क्या है वो आपका ड्यू है और उसको पे करते हुए कुछ और आगे का भी पे करने की सोच रहे हैं। जब से कुछ बैंकों ने क्या कहा है कि आपको पता है कि कुछ बैंक नाराज भी हुए थे और उन्होंने थोड़ा सा लोन देने से भी मना कर दिया था, उसके बाद अब रीफाइनेंसिंग की बात आ रही है। लेकिन उन सब चीजों को देखते हुए कि बैंक कहीं से भी नाराज नहीं होने चाहिए, बैंकों का कॉन्फिडेंस कभी भी अडानी जी से नहीं उठना चाहिए।
इन सब चीज़ों को देखते हुए, जैसे कि लाइक आपको पता है बार्कलेज पीएलसी, स्टैंडर्ड चार्टेड, अभी अभी न्यूज़ आई थी डच बैंक, और देखिएगा बहुत सारी चीज़ें। लेकिन यहाँ पे कोशिश क्या है, are among the banks that lend Adani 4.5 billion, यानी कि कितना दिया है, 4.5 बिलियन डॉलर दिया था। क्यों दिया था? फाइनेंस टू परचेज देखिएगा Holcim limited cement asset last year. तो आपको पता है कि ये बहुत बड़ा देखिएगा एक्विजिशन था जिसमें इन्होंने अंबुजा सीमेंट भी ले लिया और आपको पता है एसीसी सीमेंट भी ले लिया। किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं है कि अभी निर्मला सीतारमण जी ने कल क्या कहा है। उन्होंने कहा है कि सीमेंट सेक्टर पे जो 28% का जीडीपी लगता है, सॉरी जीएसटी लगता है, उसको रिव्यू करने की कोशिश करी जाएगी और हो सकता है वो जीएसटी आगे चलकर कम किया जाए, जिससे क्या होगा कि जब भी किसी सेक्टर पे टैक्स कम होते हैं तो आपको पता है उनके मार्जिन जंप हो जाते हैं और उन कंपनियों में तो अपने आप जंप हो जाएंगे जो टॉप कंपनी है जिसका नाम है एसीसी और अंबुजा। तो इन दोनों कंपनियों के लिए देखिएगा पहले तो सरकार की तरफ से अच्छी अपडेट आ रही है, और अगर ये प्री प्लान देखिएगा हो जाता है, जो लोन ड्यू होगा 9 मार्च को, इसमें प्री पेमेंट हो जाता है, तो ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी और ये इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस देने वाली बात होगी कि हम ये सब चीजें प्री प्लान करेंगे। इससे फायदा क्या होगा, बैंकों का कॉन्फिडेंस जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के आने के बाद डगमगा गया है वो फिर से लौट के आएगा। और अगर आप देखेंगे मैसिव सेल ऑफ के बाद the banks willingness to refinance the people said, यानी कि कुछ बैंक ऐसे हैं जो रीफाइनेंस करने की, रीफाइनेंस लोन को करने की, रीस्ट्रक्चर करने की भी बात कह रहे हैं। और आपको पता है कि अगर ऐसा होता है तो ये कहीं ना कहीं राहत की सांस होगी अडानी जी के लिए। तो अगर आप देखेंगे ये जो पर्टिकुलर डेवलपमेंट है ये शो करता है कि कहीं ना कहीं ये सिग्नल है कि ग्लोबल बैंक्स भी देखेगा एज सच जिस तरीके से दिखाया जा रहा है उस तरीके से अडानी जी से नाराज नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है कि ग्लोबली अडानी जी ने ज़्यादा पैसा लिया है। ये कहने की बातें हैं कि लाइक इंडियन बैंक से पैसा लेकर देखिएगा डगमगा ना जाए, गुब्बारा देखिएगा फूट ना जाए, ये सारी बातें कही जाती हैं। लेकिन कोई भी पर्टिकुलर बैंक देखिएगा डोमेस्टिकली देखिएगा छोटी मोटी गलती कर सकता है, लेकिन ग्लोबल लेवल पे तो देखिएगा आपको तभी लोन दिया जाता है, इतने बड़े बड़े लोन तभी दिए जाते हैं, लाइक 4.5 बिलियन डॉलर का लोन तभी दिया जाएगा जब आपकी मार्केट में, ग्लोबल मार्केट में क्रेडिबिलिटी होती है। तो अगर ओवरसीज उन्होंने लोन ज़्यादा लिए हैं और वो उसे अच्छी तरीके से सर्व कर रहे हैं और वो बैंक अब तक उन पे भरोसा भी कर रहे हैं, तो ये अपने आप में अच्छी बात है। और आप समझ सकते हैं कि इससे फ़ायदा क्या होता है। इससे यही फ़ायदा होता है कि कंपनी लगातार स्ट्रॉन्ग मॉडल को लेकर, विजन को लेकर ऑपरेट करती रहेगी और वर्क करती रहेगी। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे रीफाइनेंस की बात कही गई है लोन की, और अगर आप देखेंगे यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव ऑफ बार्कलेज और डच बैंक ने अभी तक कोई भी कमेंट करने से मना कर दिया है। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अब तक कोशिश इनकी लगातार बरकरार है, जिसमें प्रीपेड डेप्ट करने की बात देखिएगा बार बार आ रही है, ताकि इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस क्या करा जाए, फिर से वापस लाया जाए। और अगर अभी तक देखेंगे तो 1.11 billion worth borrowing backed by the share इन्होंने क्या करी है, प्रीपेड कर दी है। तो आप समझ सकते हैं ये सारी चीजें जो देखिएगा प्रेशर देखने को मिल रहा है पब्लिक सेक्टर पीएसयू बैंक्स में, जो प्रॉब्लम आई है वो केवल अडानी जी की तरफ से आई है। तो आपको पता है पीएसयू बैंकों के लिए काफी अच्छी राहत है और Nifty बैंक के लिए तो है ही है। तो जितना ज्यादा इसमें प्रोग्रेसेस होंगी, जितना ज्यादा पॉजिटिव आउटकम अडानी जी को लेकर ज्यादा मार्केट में आएंगे, Nifty बैंक उतना ज्यादा संभलता चला जाएगा, बैंक्स उतना ज्यादा संभलते चले जाएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.